हमें लेट कर क्यों नहीं पढ़ना चाहिए और लेट कर पढ़ने से क्या क्या हानियां हो सकती हैं। प्रत्येक शारीरिक क्रिया के सामान्य एवं सुचारू रूप से संचालन के लिए एक निश्चित मुद्रा निर्धारित है। पढ़ने के लिए आवश्यक है कि पाठ्य सामग्री को समुचित दूरी पर सामने अथवा नीचे रखकर पढ़ा जाए। इस अवस्था में सुविधापूर्वक पढ़ा जा सकता है। इसके विपरीत लेटने की स्थिति में पुस्तक को बिस्तर पर रखकर किसी एक करवट से पढ़ना पड़ेगा। इस अवस्था में आंखों और पाठ्य सामग्री के बीच की दूरी एक सी नहीं रह सकती और बराबर बदलते रहने के कारण आंखों पर जोर पड़ता है तथा जिस करवट लेटते हैं उस हाथ की मांसपेशियों में तनाव हो सकता है। दूसरी अवस्था में पुस्तक को सीने पर रखकर पढ़ने से देखने के लिए गर्दन पर जोर पड़ता है, जिस कारण मेरुदंड से संबंधित रोग भी हो सकते हैं। लेटकर पढ़ने पर आंखों और पुस्तक के बीच सही दूरी न होने के कारण आंखों पर भी ज्यादा जोर पड़ता है और दृष्टि दोष होने की संभावना बढ़ जाती है। अतः आपसे निवेदन है कि लेटकर पढ़ने से बचें और अपने आंखों की सेहत को बचाए रखें।